अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel cook with Gulnaaz T. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारी रेसिपी की, जो है muttonseekhkebab। तो इसके लिए हम सबसे पहले आधा किलो मटन का कीमा ले लेंगे। उसे अच्छे से धोकर उसमें से पूरा पानी हमें निचोड़ लेना है, बिल्कुल भी पानी हमें नहीं रखना है, बहुत ही रूखा कर लेना है कीमे को। इसके बाद में हम उसके अंदर दो रफली चॉप प्याज डालेंगे। इसके बाद में हम इसके अंदर 20 से 25 लहसुन की कलियां और 4 से 5 इंच अदरक डालेंगे, या आप डेढ़ टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। 3 से 4 हरी मिर्चें। इसके बाद में 1 टीस्पून गरम मसाला पाउडर, 3 टीस्पून आपको कुटी हुई धनिया या धनिया पाउडर भी डाल सकते हैं, 2 टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर या कुटी हुई लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, 1.5 टीस्पून नमक डालना है। ये सब चीज़ें आपको इसके अंदर डाल लेनी है और अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये सब चीज़ें हमने डाल ली। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद में हम इसको ग्राइंड करेंगे। तो अगर ये एक साथ में ग्राइंड नहीं होता है तो आप थोड़ा-थोड़ा लेकर भी ग्राइंड कर सकते हैं, क्योंकि आपको इसकी बहुत ही फाइन पेस्ट, बहुत ही बारीक पेस्ट बनानी है और पेस्ट बनाते वक्त आपको बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करना है। अगर आप पा-, पानी ऐड करेंगे तो आपके सीख बराबर से नहीं बनेंगे। तो हमने ये ग्राइंड भी कर लिया है और अब इसके बाद में जाएगा हमारा सीक्रेट इंग्रेडिएंट, जो कि हमारे सीख को बहुत ही जल्दी पकाने में मदद करेगा, वो है 1/4 टीस्पून बेकिंग सोडा। जो होटल्स वाले होते हैं वो लोग यही यूज़ करते हैं सीख को जल्दी पकाने के लिए। इसके बाद में आप इसके अंदर 2 टेबलस्पून घी डालेंगे। घी आपको गरम कर कर डालना है, जितना कि आपका हाथ हैंडल कर सके आ, उतना आपको टेम्परेचर रखना है घी का। और ये ऐड करने के बाद में आपको घी जो है कम से कम आपका 2 टेबलस्पून, 2 से 2.5 टेबलस्पून होना चाहिए घी। और इसके बाद में आपको 5 मिनट तक के लिए बहुत ही अच्छे से गूंदना है, जिस तरह से हम आटा गूंदते हैं उस तरह से। आपको ये स्टेप बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी है, क्योंकि अगर आप ये स्टेप स्किप करेंगे तो आपके सीख कबाब होटल स्टाइल नहीं बनेंगे। तो जो होटल वाले होते हैं वो लोग बहुत ही अच्छे से गूंद लेते हैं आटे की तरह, तो हमें भी उसी तरह से गूंदना है। इसके बाद में हमें आ, कोयला गरम कर कर घी या तेल आप डाल कर इसको आ, कोयले की खुशबू आने के लिए ढक कर 10 से 15 मिनट तक आपको ढक लेना है।
तो 10 से 15 मिनट के बाद में हम ये हटा रहे हैं कोयला और इसके बाद में हम फिर से थोड़ा सा इसे गूंद लेंगे। और सीख बनाने के लिए हमें एक बाउल में या प्लेट में पानी लेकर हाथ उसमें डुबो लेना है और जो हम स्टिक लेंगे उसे भी हम 10 से 15 मिनट तक पानी में भिगो के रखेंगे ताकि सीख उसके ऊपर अच्छे से बन सके। तो ये हमने गोला ले लिया है कबाब जो हमने पीसा था उसका। और जितना बड़ा आपको सीख बनाना है उतना बड़ा आप गोला ले ले। मैं मीडियम साइज़ के ही बना रही हूँ तो मीडियम साइज़ का गोला मैंने लिया है और फिर उसको थोड़ा सा लंबा कर लिया है रोल कर कर और फिर उसको हम उस स्टिक पर लगाएंगे। तो देखिए किस तरह से मैं लगा रही हूँ स्टिक पर। तो स्टिक पर लगाने के बाद में आपको आ, मेरे हाथों पर ध्यान देना है कि मैंने किस तरह से शेप देने के लिए आ, लंबा किया है आ, मटन को, कीमे को। तो देखिए जो अंगूठा है वो हमारा ऊपर रहेगा और जो उंगली है वो अंगूठे के नीचे रहेगी ताकि जो शेप होता है होटल्स वगैरह में हम खाते हैं तो वो शेप हमारा आ सके इस सीख कबाब पे। तो देखिए इस तरह से आपको शेप देना है और हमारा उसी तरह का शेप भी आ चुका है। इसी तरह से हम बाकी सीख भी बना लेंगे। जिस साइज़ का आप चाहते हैं आप उस साइज़ का बॉल लेकर बना सकते हैं। अगर आप बड़ा चाहते हैं तो आप और उसको दबा दबा कर बड़ा कर सकते हैं सीख को। तो देखिए दूसरा भी मैंने मीडियम साइज़ का ही लिया है और उसी तरह से मैं वापस से बता रही हूँ ताकि आपको समझ में आए कि आपको उंगलियाँ किस तरह से रखनी है वो शेप पाने के लिए जो हमको होटल्स में मिलता है। तो देखिए इस तरह से आपको बनाना है। तो 20 सीख मेरे आधा किलो कीमे में बन गए अगर मैं मीडियम साइज़ के बनाती हूँ तो। और ये मैंने आपको बताया है कि मैंने फ्रीज़ कर कर रखा था क्योंकि मुझे फ़ौरन नहीं बनाना था, तो आप इसी स्टेज पर फ्रीज़ भी करके रख सकते हैं। और इसीलिए मेरे सीख कबाब जो है उसका शेप थोड़ा सा बिगड़ गया है क्योंकि मैंने उसे फ्रीज़र में रख दिया था। तो अगर आपको फ़ौरन बनाना है तो आप फ़ौरन भी उसे फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मुझे फ़ौरन नहीं बनाना था तो मैंने उसे फ्रीज़ करके रख दिया था पैकिंग बैग में। तो अगर आपको फ्राई करना है तो आपको थोड़ा तेल लेना है, आप सिंपल पैन भी ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप ग्रिल पैन ही ले। और एक तरफ आपको पाँच से छः मिनट फ्राई करना है, उसके बाद में पलट के और पाँच से छः मिनट आपको दूसरी तरफ भी फ्राई कर लेना है। और थोड़ा थोड़ा सा तेल डाल लेना है क्योंकि तेल जो है वो आ, कम पड़ जाता है, एब्ज़ॉर्ब कर लेता है सीख। तो थोड़ा सा तेल आप और डालिए अगर तेल कम पड़ता है तो।
अब जब दूसरी तरफ से भी हो जाएगा तो क्योंकि सीख गोल होते हैं तो हमें उसे आजू बाजू से भी पकाना है। तो जहाँ जहाँ पे आजू बाजू में आपको कच्चा दिखेगा तो आपको इस तरह से पलट पलट कर उसे अच्छे से पका लेना है। तो मैंने भी इसे पलट पलट कर अच्छे से पका लिया है और ये बहुत ही जल्दी हो जाते, इसे बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लगता है क्योंकि हमने इसके अंदर बेकिंग सोडा डाला है इसको पकाने के लिए। तो आपको आपको इस तरह से पलट पलट कर देख कर कि कहाँ से वो कच्चा है, ये देखकर आप अच्छे से उसे पका लें। और फ्लेम आपको मीडियम पे रखनी है, बहुत ज़्यादा हाई भी नहीं रखनी है, बहुत ज़्यादा लो भी नहीं रखनी है। तो आपको मीडियम पे रख के इसे पका लेना है। अब ये जो स्टिक्स हैं, अगर आप चाहें तो ये स्टिक्स निकाल लें या चाहे तो इसी तरह से रखें। बच्चों को मोस्टली स्टिक्स के साथ ही पसंद आता है पकड़ कर खाने के लिए, तो आप वैसे भी रख सकते हैं, या आप अगर रोटी वगैरह से खाना चाहते हैं या आप ऐसे ही खाना चाहते हैं तो आप निकाल कर भी स्टिक्स खा सकते हैं।
और ये सीख जो मैंने आपको बताए थे कि मैंने फ्रीज़ करके रखे हैं, तो आप एक महीने के लिए ये स्टिक्स फ्रीज़ कर कर भी रख सकते हैं और जब आप चाहें तो आप इसे निकाल कर फ्राई कर कर खा सकते हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और लाइक और शेयर करना ना भूलें और कमेंट्स में बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you.